जै हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आज हम जानेंगे कि रणिंग में बिना सांस फूले, बिना थकान महसूस किये, कैसे लंबे समय तक दोड़े, कैसे रणिंग में स्पीड लाए? दोस्तों आपने बड़े बड़े धावक मोहम्द फराह जैसे विश्व चांपियन दोरते हुए देखे होंगे उन्हें दोरते तो हर कोई देखता है, परन्तु क्या आपने कभी ये भी सोचा है, कि मोहम्द फराह कैसे रणिंग में विश्व विजेता बने? तो दोस्तों में आपको दूंगा सही जानकारी बने रहिए, वीडियो के अंत तक, तो दोस्तों हम करते हैं अच्छी रणिंग करने में शुरुआत की जो गलतियां हमें नहीं करनी चाहिए, यानी एक अच्छे धावक में क्या-क्या खासियत होनी चाहिए, अगर ये जान गए तो आपकी दौड बहतर होने से कोई नहीं रोक सकता, तो दोस्तों सबसे पहले एक अच्छी नींद ले, एक अच्छे धावक को एक गहरी नींद लेना बहुत जरूरी है, दोस्तों अच्छी नींद ज्यादा घंटे सोने से नहीं आती बलकि सही समय पर नींद लेना म नाव मुक्त रहे उसके बाद बात आती है दोस्तों रनिंग करने के लिए आप सुबह उठकर ग्राउंड पहुंचे और दो चार राउंड निकाल लिए तो दोस्तों यही हम सबसे बड़ी गलती करते हैं दोस्तों आपको करना क्या है आपको अगर एक अच्छा धावग बनना है तो ये गलती कभी मत करना आपको अपना एक प्लान लक्ष निर्धारित करना होगा जैसे हर एक अच्छे धावग बनाते है अपना वकाव प्लान बन पर मेसेज करे में आपकी मदद करूँगा आइटी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो दोस्तों माना वकाओ प्लान भी आपके पास है तो आपको क्या करना चाहिए तो दोस्तों आपको कभी भी सीधा वकाओ शुरू नहीं करना है उसे पहले प्रॉपर वार्म अप जरूर कर ले वार्म अप करना क्यूं जरूरी है जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूँगा वार्म अप करने के बाद ही वकाउट को शुरू करे एक बात और जैसे आपका वकाउट पूरा हो जाता है आपको घर नहीं जाना है आपको कुल डाउन कमप्लीट करके ही घर जाना है कुल डाउन करना बहुत जरूरी है अगर एक बहतरीन धावक बनना चाहते हो तो और समय समय पर पानी पीते रहना दोस्तों पानी की कभी भी कमी नहीं होना चाहिए और एक बहतरीन डाइट जरूरी है क्योंकि ये तो हम भी जानते हैं शरीर को स्वस्थ रखने वदोर भाग करने में डाइट का बहुत बड़ा रोल होता है दोस्तों इतना सब कुछ करने के बाद आपका दाइट्व बनता है हमारा उत्साह बढ़ाने का ये उत्साह मिलेगा आपका प्यार पाके प्यारा सा लाइक, कॉमेंट, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले फैंक यो फो वाच